कि यमन जो है वो इतना चोटा सा देश है तो वो अरब और यूएस के लिए खत्रा कैसे पैदा कर सकता है तो देखिए अरब और हूती कट्र दुश्मन है यह मैं आपको पहले से ही बता चुकी हूँ आठ साल तक इनके बीच में जो है जंग चली थी साथी अरब ने मिसाइल्स ड्रोन्स और कई हमले किये थे हूतीयों पर जो कि यमन में रहते थे और इसमें कई मासूम जाने भी गई थी और कई लोग जो लड़ाके थे उनकी भी जाने गई थी हूती ने किया इसराइल पर हमला और अभी जो हुआ है अभी इसराइल हमस बॉर में हम इसको क्यों डिसकस कर रहे हैं क्योंकि हूती ने इसराइल पर हमला किया है हमास के समर्थन में अरब निंदा कर फसेगा अच्छा अब इसमें आप देखिए कि साओधी अरब की पोजिश अगर वो इस हमले के निंदा करता है तो ऐसा लगेगा कि भैसा वो यहूदियों को समर्थन कर रहा है यानि इसराइल को समर्थन कर रहा है एरान हूती का पख्ष भी नहीं ले सकता है अब एरान और एरान और हूती आप देख लिजे यह जो शिया वाले हैं तो उनका पख्ष मैंने आपको मैप से समझा दिया था कि यमन के इस तरफ सना से जो मिसाइल से वो इसराइल की तरफ दागी गए तो आप देख लिए जिए बीच में साउदी अरब है क्या पता अगर मिस फायर हो जाए तो और क्या पता अगर बीच में अटक जा और गिर जा और ऐसा पहले भी हो चुका है हूती ने साउदी अरब पर अपनी मिसाइले दागी थी 2019 में हूती का अरब पर हमला यह मैंने आपको बताया और इसके कारण क्या हुआ था जब 2019 में हूतियों ने अरब पर हमला किया था और कहां पर किया था जहां पर उनके ऑईल टैंकर्स थे यहां पर उनका oil का पूरा business चलता है तो उसके बाद में export में भी यहाँ पर अरब में कमी आ गई थी तेल की इस्राइल, US, इरान में क्या पक्ष अब देखिए मैंने आपको जैसे बताया अरब फस गया है कि अगर पक्ष ले तो किसका ले इरान का नहीं ले सकता क्योंकि उसका कच्चर विरोधी है कूती का नहीं ले सकता क्योंकि उसका भी कच्चर विरोधी है इस्राइल का भी नहीं ले सकता है तो आखिर अरब अब कौन सा पक्ष लेगा और उसका टेक क्या होगा अब आपको पता है कि US और अरब के रिष्टे अच्छे हैं लेकिन US पूरी तरीके से इसराइल के साथ खड़ा है तो आप जो साओधी अरब है उसका जो आप्शन चुनना है वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है उसको समझ में नहीं आ रहा है कि इधर खाई है इधर कुआ है आखिर किया क्या जाए और देखिए एक बार अगर साओधी अरब इस जंग में कूद गया तो आप देख लीजिए इतनी भारी तबाई होने वाली है क्योंकि इस्लामिक वर्ल्ड का साओधी अरब राजा माना जाता है और अभी तक उसने सिर्फ इसराइल के हमलों की निंदा की है लेकिन अभी तक कोई स्ट्रॉंग टेक नहीं लिया